Hello students, welcome to our channel Padho India. आज हम करेंगे क्लास फोर्थ की मैथ्स की वर्कशीट नंबर 25 इंग्लिश मीडियम में, और इसमें हमें करना है chapter number 12, how heavy how light, कितना भारी कितना हल्का। चलिए शुरू करते हैं वर्कशीट को सॉल्व करना। Question number 1, a donkey was carrying a sack full of sugar on its back to the market. इसमें बताया गया है कि एक गधा था, उसके पीठ पर एक बोरी रखी थी, उसमें चीनी थी। On the way it had to cross a river. रास्ते में उसे एक नदी पार करनी थी। While crossing the river he fell in river. नदी को पार करते समय वह नदी में गिर गया। After he crossed the river, और जब उसने नदी को पार कर लिया, donkey was feeling lighter and happy. उसे शुगर की बोरी का भार हल्का मालूम हुआ और वह बहुत खुश हुआ। अब क्वेश्चंस देखते हैं। Can you guess why the sack became lighter after falling in the water. अब आप बता सकते हैं क्या कि पानी बोरी में गिरने के बाद हल्की क्यों हो गई थी? बच्चों, पानी में गिरने के बाद बोरी हल्की इसलिए हो गई थी क्योंकि जो चीनी थी उस सैक यानी बोरी के अंदर, वह पानी में घुल गई थी और इसकी वजह से बोरी का वज़न हल्का हो गया था। हम उत्तर लिखते हैं, sugar was dissolved in the river water so the sack became lighter. अब सेकंड पार्ट देखिए, the sugar dissolved in water so the sack became lighter. पानी में चीनी घुल गई थी इसलिए बोरी हल्की हो गई। थर्ड देखिए, think if the sack had clothes instead of sugar then the sack would become. अब इसमें पूछा गया है कि अगर उस बोरी में कपड़े होते तो बोरी कैसी हो जाती? बच्चों, पानी में भीगने के बाद बोरी भारी हो जाती, it will become heavier. Question number 2 देखिए, some objects are given below. यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स चीज़ों के नाम दे रखे हैं। अब आपको यहाँ पर इनको दो कॉलम्स में लिखना है, लाइट ऑब्जेक्ट्स हल्के चीज़ें और हैवी ऑब्जेक्ट्स भारी चीज़ें। चलिए लिखते हैं। इसमें से लाइट ऑब्जेक्ट्स यानी हल्के चीज़ें हैं फेदर पंख, पेपर कागज़, वूल ऊन, फ्लावर फूल, ग्रास घास। और जो भारी चीज़ें हैं वो हैं स्टोन पत्थर, पेंसिल बॉक्स, पंपकिन कद्दू, ट्री पेड़, टेबल मेज। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, list down at least 5 objects which are less than 1 kilogram and 5 objects more than 1 kilogram. अब आपको यहाँ पर दो कॉलम दे रखे हैं। एक कॉलम में आपको उन 5 चीज़ों के नाम लिखने हैं जिनका वज़न 1 किलो से कम होता है, और इस दूसरे वाले कॉलम में आपको उन चीज़ों के नाम लिखने हैं जिनका वज़न 1 किलो से ज़्यादा होता है। तो हम पहले लिखते हैं कि 1 किलो से कम वाले, लेस देन 1 के जी वो हैं पेंसिल, मोबाइल फ़ोन, बॉल यानी गेंद, सॉक्स जुराबें, चपाती मतलब रोटी, बाउल कटोरी। और मोर देन 1 के जी, 1 के जी से भारी चीज़ें हैं चेयर, कार, ट्री पेड़, हाउस घर, टेलीविज़न, स्कूल बैग यानी स्कूल का बस्ता। यहाँ पर नीचे कुछ जानकारी दे रखी है, इसमें बताया गया है कि कुछ चीज़ें भारी होती हैं उनको हम किलोग्राम में नापते हैं और 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम्स होते हैं। बच्चों, आप इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, guess the weight of these animals and circle their weight. यहाँ पर कुछ जानवरों के चित्र दिए गए हैं और आपको इनके सामने जो वज़न दे रखे हैं उसमें से आपको अंदाज़ा लगाना है कि इनका वज़न कितना हो सकता है। जैसे पहला देखिए फ़िश, मछली दे रखी है और इसके सामने दो वेट दे रखे हैं, एक हंड्रेड के जी सौ किलो का है और एक हंड्रेड ग्राम सौ ग्राम का है। तो बच्चों मछली इतनी भारी नहीं होती है कि वो सौ किलो की हो सके, तो इसका वज़न होगा सौ ग्राम, हमने उस पर सर्कल कर दिया है। इसी तरीके से एलिफेंट, हाथी का वज़न थ्री थाउजेंड किलोग्राम्स हो सकता है। कैट, बिल्ली का वज़न फोर के जी फोर किलोग्राम्स हो सकता है और ये गाय, गाय का वज़न फोर्टी किलोग्राम्स चालीस किलो हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, how many more grams to be added to make one kilogram. अब यहाँ पर आपको कुछ भार दे रखे हैं, इनमें आपको कितना ऐड करना पड़ेगा कि ये सारे वेट वन किलोग्राम के बन जाएं। देखिए यहाँ पर दे रखा है one kilogram is equal to one thousand grams, एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम्स होते हैं। इसका मतलब ये है कि हमें इनको वन थाउजेंड ग्राम्स बना लेना है। तो देखिए five hundred grams plus five hundred gram ये मिलकर बनेंगे one kilogram. Eight hundred fifty gram plus one hundred and fifty grams ये बनेंगे वन किलोग्राम। फिर देखिए three seventy gram plus six hundred thirty gram ये बनेंगे वन किलोग्राम और one hundred and ten grams plus eight hundred and ninety grams ये दोनों मिलकर बना देंगे one kilogram. Question number six देखिए, fill in the blanks with numbers five hundred fifty and five. अब यहाँ पर आपको फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, उनमें पाँच सौ पचास और पाँच भरने हैं। जैसे टेन पीपल वे, दस लोगों का वज़न हो सकता है five hundred kilograms. Fruit seller sells fifty kilogram apples in two days. एक फल बेचने वाला है वो दो दिन में पचास किलो एप्पल बेच सकता है। और third, you can carry five kilogram weight, तुम पाँच किलो वेट उठा सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, which packet will be bigger, circle it. अब यहाँ पर आपको दो दो के ग्रुप दे रखे हैं, आपको बताना है कि इन दोनों में से किसका पैकेट बड़ा होगा। जैसे एक किलो राजमा और एक किलो पोटैटो में से एक किलो पोटैटो का पैकेट बड़ा होगा। 500 ग्राम पफ्ड राइस और 500 ग्राम चावल में से 500 ग्राम पफ्ड राइस यानी फूले हुए चावल का पैकेट बड़ा होगा। एक किलो चीनी और एक किलो सूखी मिर्च, इसमें से एक किलो सूखी मिर्च का पाउडर बड़ा होगा। इसी तरीके से 200 ग्राम रुई कॉटन और 200 ग्राम टोमेटोज टमाटर में से 200 ग्राम कॉटन का पैकेट बड़ा होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, match the column A with column B. अब कॉलम ए में कुछ शब्द दे रखे हैं, इनको आपको कॉलम बी के वेट से मिलाना है। जैसे वेट ऑफ अ चेयर, एक कुर्सी का वज़न कितना हो सकता है, तो एक कुर्सी का वज़न आठ से दस किलोग्राम, एट टू टेन के जी हो सकता है। Weight of a newborn baby, एक छोटे बच्चे का weight two to three kilogram हो सकता है। वेट ऑफ अ वेल, एक वेल मछली का वज़न एट हंड्रेड से वन थाउजेंड किलोग्राम्स हो सकता है। और वेट ऑफ अ स्कूटर, एक स्कूटर का वज़न एट्टी टू हंड्रेड किलोग्राम्स हो सकता है। बच्चों यहाँ पर हमारी वर्कशीट खत्म होती है और सब्जेक्ट की वर्कशीट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.